Hello friends, welcome back to my channel healthy lifestyle with Preeti. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी nt scan की report. जो मेरा nt scan हुआ था वो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है मेरा nt scan का report. तो जो मेरा ultrasound हुआ था वो मेरा दो बार हुआ था। जो एक बार हुआ था वो मेरा दस वीक पे हुआ था। तो अभी पहले मैं आपको ये वाली report अपनी दिखा देती हूँ एक बार। तो ये ऐसी होती है और इधर आपका ये ultrasound की इमेजेस बनी होती हैं। इधर आप पूरा ये इमेज होती है और इधर आपका डिटेल में लिखा होता है जो आप पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे मेरी एलएमपी लिखी हुई है, जो आपका लास्ट पीरियड होता है वो डेट लिखी हुई है आपकी, मेरी पाँच सात दो हज़ार इक्कीस है। और यहाँ पे आपकी ईडीडी लिखी होती है, जो भी एक्स डॉक्टर आपको एक डेट बताते हैं। ये ultrasound मशीन से जो आपको एक डेट निकलती है वो ये यहाँ पे लिखी होती है, जैसे सात चार दो हज़ार बाईस लिखी हुई है कि बेबी इस डेट पे हो। ऐसा नहीं होता है, ज़्यादातर बेबी जो होते हैं वो डेट से पहले ही हो जाते हैं, बट फिर भी ये डेट यहाँ पे लिखी होती है। आ, फिर ये हमारा ultrasound है। तो यहाँ पे एज लिखी हुई है अकॉर्डिंग टू एलएमपी। ये gestational age according to LMP जो मेरा हुआ था वो दस वीक चार दिन था मेरा, मेरी pregnancy का, तब हुआ था मेरा ये ultrasound. ये आपका ultrasound जो होता है वो ग्यारह से आपको तेरह, हाँ, चौदह हफ्ते के बीच में ही करवाना होता है। तो ये मेरा दस वीक, दस वीक और चार दिन पे हुआ था, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपका यूट्रस लिखा हुआ है, uterus show single normal well defined gestational sac. Gestational sac वो होता है जिसमें आपका बेबी रह, रहने वाला होता है, तो वो जो है वेल डिफाइन है, बिल्कुल उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बिल्कुल सही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ये लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है single live intrauterine pregnancy is seen, यानी कि आपका एक बेबी है और वो आपकी यूट्रस में है, pregnancy जो आपकी है वो यूट्रस में है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी यहाँ पे इंट्रायूट्राइन नहीं होता है, इसका मतलब होता है कि आपका जो pregnancy है वो एक्टोपिक pregnancy है, वो ट्यूब वगैरह में, आपकी नलों वगैरह में हो सकती है। तो वो आपका जो फर्स्ट ultrasound होता है फाइव या सिक्स वीक पे, उसमें आपको पता चल जाता है। तो यहाँ पे हमारा जैसे लिखा हुआ है सिंगल, यानी कि हमारा एक बेबी है और हमारी pregnancy बिल्कुल सही दिख रही है, सही, बिल्कुल सही जगह है और बिल्कुल सही दिख भी रही है वो। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है फीटल मूवमेंट आर नॉर्मल, मतलब जो आपका फीटल आपके बेबी को बोलते हैं उसकी जो मूवमेंट है वो बिल्कुल नॉर्मल है।
Fetal cardiac activity is normal, उसकी जो, जो दिल की जो एक्टिविटी होती है बेबी की, जो आपकी हार्ट भी हार्ट से जो रिलेटेड जो भी होती है एक्टिविटी, वो बिल्कुल नॉर्मल है। फिर उसकी एफ एच आर लिखी हुई है, फीटल हार्ट रेट, वो जो मेरे बेबी की है वो 162 आई थी उस time, B P M beats per minute, तो ये 162 है यहाँ पे बेबी की। यहाँ पे बेबी का जो है सी आर एल लिखा हुआ है, सी आर एल मेज़र जो होता है बेबी का वो four point three five C M है, यानी कि बेबी जो है वो अभी four point three C M का है। और जो उसकी एज है वो 11 वीक 1 डे है। तो यानी कि मेरे बेबी की जो ग्रोथ है वो बिल्कुल ठीक चल रही है, ऐसी कोई प्रॉब्लम उसमें नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ single normal yolk sac is seen 4.1 M M. तो जो योक सैक होता है उससे आपकी बेबी का आगे चल के प्लेसेंटा वगैरह बनता है। तो ये वहाँ ये है योक सैक जो है वो 4.1 एम एम का है। ये होती है आपकी नकल ट्रांसलूसेंसी इज़ नॉर्मल. तो जो NT nB scan होता है वो दो ही चीज़ों के लिए होता है। एक तो होता है एंटी नकल ट्रांसलूसेंसी, वो जो है 1.3 एम एम है, ये आपकी, अ, थ्री, थ्री या three point five M M से कम ही होनी चाहिए, वो नॉर्मल होती है। अगर उससे ज़्यादा है तो आपको फिर अपने डॉक्टर से बात करने की ज़रूरत हो सकती है, क्योंकि आपकी बेबी को में फिर कोई, अ, डाउन सिंड्रोम या क्रोमोसोम सिंड्रोम जो है वो हो सकता है, उसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको ये एक बार ये चेक करने के लिए ये न-, नकल ट्रांसलूसेंसी और नज़ल बोन, ये दोनों चेक करने के लिए ही आपका NT nB scan किया जाता है। तो आपको ये जो ये, ये है मेरे बेबी की जो है 1.3 एम एम है, यानी कि बिल्कुल नॉर्मल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और nasal bone is visible, nasal bone भी बिल्कुल हमारी विजिबल है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इन दोनों चीज़ों के लिए ही आपका जो है डॉक्टर ये nt scan करने के लिए बोलते हैं। तो आपको nt scan ज़रूर करवाना है। और ये अगर आपके नॉर्मल नहीं है तो आपको अपने डॉक्टर से बात कर लेनी है, वो आपको सजेस्ट करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पे है प्लेसेंटा रिएक्शन इज़ नॉर्मल, मतलब प्लेसेंटा आपका जो है उसका रिएक्शन बिल्कुल नॉर्मल है, वो सीन तो हो जाता है। आपका जो है योक सैक, अ, 6 वीक पे ही आपका दिख जाता है उसमें जब आपका ultrasound होता है। No focal lesion is seen, मतलब ये बिल्कुल नॉर्मल है, यही होता है। उसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं इंटरनल ओ एस इज़ क्लोज, क्योंकि ये क्लोज्ड ही रहता है, अच्छी बात है। यहाँ पे आपकी सर्वाइकल लेंथ लिखी होती है, ये मेरी one, अ, four point one two C M है, नॉर्मल है मतलब ये। अगर आपकी थ्री, थ्री से कम होती है तो आपको शॉर्ट सर्विक्स की प्रॉब्लम हो सकती है, उसके लिए आपको अपने डॉक्टर से बात करने की ज़रूरत पड़ेगी।
जो है फिर ये मेरा जो मतलब जो सर्विक लेंथ है वो इतनी है और अपियर नॉर्मल है। No fluid funnelling is seen in cervical canal, मतलब कोई भी वहाँ पे फ्लूइड वगैरह नहीं शो हो रहा है, जो कि अच्छी बात है। बाकी ये बाद में यहाँ पे लिखा हुआ है जो भी बेबी के लिए होता है। उसके बाद यहाँ पे एक इम्प्रेशन लिखा होता है, जैसे कि जो भी आपकी रिपोर्ट का फाइनल रिजल्ट होता है वो यहाँ पे इम्प्रेशन में लिखा होता है। जैसे a single early live intrauterine pregnancy of approximate maturity eleven week one day, तो ये लिखा हुआ है। और बाकी आपका लिखा होता है कि आपको सेकंड ultrasound कब करवाना है, तो ये लिखा हुआ है सजेस्टेड। वैसे वो आपको डॉक्टर बता देते हैं आपके जब भी आपका अगला ultrasound होना होता है। और यहाँ पे बाकी चीज़ें आपकी, जैसे आपकी यहाँ पे ये एन टी और एन बी के बारे में यहाँ पे ये इमेज है उसकी जो भी थी। और ये, ये आपका योक सैक है ये, तो ये यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है। और यहाँ पे आपकी जो बेबी की हार्ट बीट होंगी वो यहाँ पे ऐसे लिखी होती है, यहाँ पे ये लिखी हुई है 162, तो यहाँ पे होती है ये। तो इसमें आपको बेबी की हार्ट बीट जो है वो सुनाई भी जाती है। पहली बार, पहली बार आपको सिक्स वीक पे बेबी की हार्ट बीट जो है वो सुनाई जाती है। और ये बाकी का यहाँ पे आपकी इमेजेस बनी हुई है। तो ये जो मेरा ultrasound था ये दस वीक पे हुआ था, बट मेरा बिल्कुल नॉर्मल था सब कुछ, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। लेकिन बेबी की ग्रोथ चेक करने के लिए डॉक्टर ने एक बार फिर से मेरा फोर्टीन्थ वीक पे जो है फिर से ये ultrasound करवाया था। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ ये। तो ये भी मेरा nt scan ही था, मतलब ये फोर्टीन वीक पे फिर दोबारा से एक बार डॉक्टर ने करा दिया था बेबी की ग्रोथ वगैरह को चेक करने के लिए। तो इसमें भी सब आपका ये एल एम पी वगैरह ऐसे ही लिखी होती हैं। और ये फोर्टीन वीक वन डे पे हुआ था मेरा। एफ एच आर जो है वो फिर वन फोर्टी फोर आई थी। और इसमें ये नकल ट्रांसलेंसी जो है one point six M M है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। और नज़ल बोन भी जो है वो विजिबल है और वो अब four point zero M M है। जैसे पिछले वाले में जो थी वो विजिबल थी, बट उसकी ये जो यहाँ पे ये कितना है ये नहीं लिखा हुआ था, इसमें आ गया था ये कि four point zero M M में है। और बाकी फिर रिपोर्ट्स वही थी सारी। एमनियोटिक फ्लूइड के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ था कि वो बिल्कुल नॉर्मल है, जितना उसका होना चाहिए वो वॉल्यूम। जो आपके बच्चे के आसपास का पानी होता है उसको एमनियोटिक फ्लूइड बोलते हैं, वो बिल्कुल नॉर्मल था। और प्लेसेंटा रिएक्शन वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है। जो भी जो पहले ultrasound में था वही सब इसी ultrasound में है। बस यहाँ पे ये बेबी की ग्रोथ चेक करने के लिए किया था कि बेबी की ग्रोथ सही से हो रही है कि नहीं हो रही है, तो इसीलिए बस ये दोबारा से ultrasound किया था। आपको दो बार nt scan कराने की ज़रूरत नहीं है, वैसे एक ही बार आपका ultrasound होता है। ये बाकी यहाँ पे सारी इमेज है। और यहाँ पे ये आपका ये सारी इमेज आपकी होती है बेबी की। मेरी स्कैन की report थी जो मैंने अभी आपके साथ शेयर की है। मेरी report बिल्कुल नॉर्मल थी, मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था, मेरा बेबी बिल्कुल ठीक था। मेरा दो बार ये report जो है वो सिर्फ इसीलिए किया था डॉक्टर ने कि दोबारा जो है वो बेबी की ग्रोथ चेक करने के लिए आपका एक बार ultrasound कर लिया था। तो वो डॉक्टर ने फिर, क्योंकि वो फोर्टीन वीक पे था तो वो भी nt scan ही किया था जो ultrasound करते हैं उन्होंने। तो आपका जो nt scan होता है वो आपको ग्यारह से चौदह हफ्ते के बीच में करवा लेना होता है। मेरी report जो थी वो बिल्कुल नॉर्मल आई थी। NT NB नकल ट्रांसलूसेंसी और नज़ल बोन, ये दोनों चीज़ें ही आपकी चेक करनी होती हैं इसमें। आ, ये एक डबल मार्कर टेस्ट होता है, उसके साथ किया जाता है। वैसे बेबी के लिए जो बेबी में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है ये सब चेक करने के लिए डबल मार्कर का टेस्ट का मैंने पहले एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आप चाहें तो उस वीडियो को एक बार चेक कर सकते हैं। आपको ये वाला जो टेस्ट है वो करवा लेना चाहिए। मेरी report बिल्कुल नॉर्मल थी, मुझे कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं था। अगर आपकी report में कुछ भी प्रॉब्लम आती है, कुछ भी आपका टेस्ट जो report है वो ऊपर नीचे आती है, तो आप एक बार अपने डॉक्टर से बात कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बार डॉक्टर से बात कर लीजिए, वो आपको बता देंगे जो भी प्रॉब्लम होगा। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, nt scan या फिर डबल मार्कर टेस्ट से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर मुझे पता होगा तो मैं आपको ज़रूर आंसर करूँगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और ऐसी ही अच्छी आप इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए बनाने के लिए, तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बस यही था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। अपना ध्यान रखिए, खुद से प्यार कीजिए और अपनी pregnancy को एंजॉय कीजिए।